Hello everyone, welcome to my channel. अगर आप लोगों के घर में भी नॉर्मल टीवी है और उसमें अगर आप लोग चाहते हो कि एंड्रॉयड की तरह सब कुछ यूज़ कर पाओ, like Hotstar, YouTube, ZEE5, Netflix, Hoichoi and others जितना भी OTT app है, अगर आप लोग चाहते हो कि आपका टीवी में भी चले तो आप लोगों को एक छोटा सा डिवाइस चाहिए। इसका नाम है Amazon Fire TV Stick। तो इसको अगर आप लोग टीवी में लगा लेंगे तो ये बहुत बढ़िया तरीके से काम करेगा। मैं इसको बहुत दिन से यूज़ कर रहा हूँ। ये Fire TV Stick बहुत तरीके का होता है, like Amazon Fire TV Stick Lite, Amazon Fire TV Stick normal, Amazon Fire TV Stick 4K and Amazon Fire TV Stick 4K Max I think. तो ये सब इसका वीडियो क्वालिटी एंड रिमोट के वजह से अलग अलग नाम दिया गया है। अगर आप लोगों के पास नॉर्मल 1080p TV है 1080 का, तो आप लोग कोई भी Amazon Fire TV Stick choose कर सकते हो। सिर्फ लाइट में आप लोगों का रिमोट में वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन नहीं रहेगा। तो इसके साथ आ जाता है चार्जर, 1 HDMI adapter, ताकि हम लोग इसको बढ़िया तरीके से टीवी के साथ लगा सकते हैं। दो बैटरी भी आएगा एंड एक USB cable आएगा और हाँ, ऑफकोर्स हम लोगों का Amazon Fire TV Stick। तो ये मेरा Amazon Fire TV Stick का 4K variant है। अगर आप लोगों का टीवी 4K नहीं भी हो तब भी ये बहुत बढ़िया तरीके से काम करेगा। इसके लिए सबसे अच्छा चीज़ है कि नेट बहुत कम लगता है। अगर आप लोगों के पास 1 Mbps तक स्पीड रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ 1 Mbps का स्पीड लगेगा इसको चलाने के लिए, और ये बहुत कम नेट में आपको सर्विस प्रोवाइड करता है। अगर आप लोगों का कुछ कंफ्यूजन है कि ये आपका नेट में चलेगा कि नहीं, तो आप लोग Amazon से ऑर्डर कर सकते हो। अगर आप लोग कोई इशू फेस करते हो तो इसको रिटर्न कर सकते हो, क्योंकि ये Amazon का अपना प्रोडक्ट है, तो वो लोग ये फ्लेक्सिबिलिटी आप लोगों को प्रोवाइड करता है। आप लोग अगर चाहते हो इसको पावर सप्लाई देना टीवी के USB port से, तो आप लोग इसको मत कीजिए, क्योंकि इसको जितना पावर चाहिए होगा वो टीवी के पास शायद उतना कैपेसिटी नहीं होता है। तो आप लोग इसको एक्सटर्नली पावर दीजिए, तभी ये बहुत बढ़िया तरीके से काम करेगा। और एक टीवी का रिमोट, ये बहुत बढ़िया रिमोट है, आपको टीवी के सामने भी लेकर नहीं जाना पड़ेगा, जिधर से भी आप लोग दबा दोगे तो ये काम कर लेगा। आप लोग मोबाइल का हेल्प से भी इसको ऑपरेट कर सकते हो। तो अभी हम लोग इस HDMI port को टीवी का HDMI port में कनेक्ट कर देंगे। आप लोगों का टीवी में HDMI port होना चाहिए Fire TV Stick को लगाने के लिए। पुराना जो टीवी रहता है उसमें ये पोर्ट नहीं रहता है, मगर हर एक LCD and LED TV में ये पोर्ट रहता है, तो आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो। तो अभी हम लोगों को HDMI port को सिलेक्ट कर लेना है।
फर्स्ट टाइम Setup में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि ये चलता है एंड्रॉयड सिस्टम के ऊपर एंड एंड्रॉयड पहले टाइम अपडेट लेता है। आपको अकाउंट भी सेट करना पड़ेगा, अपडेट इंस्टॉल होगा, उसके बाद ये अच्छे से चलेगा। तो आप लोगों को सबसे पहले जो प्ले वाला बटन है इसको प्रेस कर लेना है। उसके बाद लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना है। अभी रिमोट सेट कर लेना है। Setup the remote, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और आप लोग मोबाइल से भी इसको स्कैन कर सकते हो, इधर से भी रिमोट काम करेगा। तो इसमें दो टाइप का रिमोट काम करता है, आपका मोबाइल भी रिमोट के जैसा काम कर सकता है या जो रिमोट दिया गया है Amazon Fire TV Stick के साथ उसको आप लोग यूज़ कीजिए। तो मैं बोलूँगा Amazon Fire TV Stick के साथ जो रिमोट दिया गया है वो बहुत बढ़िया है, तो आप लोग उसको यूज़ कर सकते हो। तो अभी हम लोगों को वाईफाई से कनेक्ट करना है, तो दे देंगे पासवर्ड। अभी चूज़ करना है Amazon अकाउंट। अभी इस कोड को स्कैन कर लेना है। अगर आप लोगों का मोबाइल का कैमरा में कोई फंक्शन रहता है स्कैन करने का, आप लोग उधर से भी कर सकते हो। तो इसको जब स्कैन करेंगे आप लोग, तो आप लोगों के पास Amazon को लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा। तो आप लोग अगर Amazon में लॉगिन कर लोगे तो ये भी इधर सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगा। तो अभी हम लोगों को कंटिन्यू बटन में क्लिक करना है। तो इधर ऑलरेडी मेरा और एक Fire TV Stick 4K है, तो इसीलिए ये थोड़ा बैकअप दिखा रहा है, मगर मैं इसको फ्रेशली इंस्टॉल करना चाहता हूँ, तो मैं स्किप बटन में क्लिक कर दूंगा। तो अभी ये रिमोट Setup होगा। अभी हमको इधर नेक्स्ट दबाना पड़ेगा, like middle button of the remote. अभी ये थोड़ा साउंड करेगा, आप डरिए मत, थोड़ा वेट कीजिए। इसके बाद हम लोगों का volume up and volume down button press करना है। देखिए ये काम कर रहा है, तो अभी हम लोगों को येस बटन दबाना है। तो रिमोट अभी हो गया है सेट।
तो Setup लगभग कंप्लीट हो गया है। अभी ये बता रहा है कि कौन सा कौन सा ऐप हमको चाहिए। तो गेट स्टार्टेड में क्लिक करके आप लोग ऐप सिलेक्ट कर सकते हो, जो जो ऐप आपको चाहिए होगा। इधर हमको जो जो ऐप चाहिए मैं इसको सिलेक्ट कर लूँगा और ये इंस्टॉल होगा। एक्चुअली ये मोबाइल के जैसा ही है मगर टीवी में चलता है। तो मोबाइल के जैसा ऐप डाउनलोड करना होता है प्ले स्टोर से, इसका Amazon का अपना स्टोर है तो उधर से ही ये ऐप डाउनलोड होगा। तो ये ऐप्स Amazon स्टोर में इस टीवी के लिए अलग से कस्टमाइज किया गया है कि अभी हम लोग जब सब कुछ सिलेक्ट कर लेंगे तो अभी हम लोगों को मिडिल में जो प्ले बटन है उसको दबाना पड़ेगा। तो अभी इधर ऑप्शन आ रहा है कि पेरेंटल कंट्रोल देना चाहेंगे कि नहीं, तो मैं नहीं देना चाहता हूँ। नो पेरेंटल कंट्रोल में क्लिक करूँगा। तो अभी सिलेक्ट करना है who is watching your TV, like आप इधर मल्टीपल अकाउंट ऐड कर सकते हो। तो मैं ही देख रहा हूँ तो इधर मेरा अकाउंट ही रहेगा। अभी मैं इसको सिलेक्ट करके कंटिन्यू करूँगा तो हम लोगों का इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा टीवी में। ओके, तो इसमें देखिए लगभग सभी ऐप आ जाएगा। अभी आप लोगों को हर एक ऐप में क्लिक करके जाना है एंड उसको लॉगिन करके यूज़ करना है। आप लोगों का कोई भी दिक्कत हो रहा है तो आप लोग इस वीडियो में कमेंट कीजिए, मैं अपने हिसाब से इसको ठीक करने का पूरा कोशिश करूंगा। Thank you for watching, see you again.